Hello everyone, Swami Vivekanand institute में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं नितिका एक बार फिर आपके सामने हाजिर हो गई हूँ library and information science related video लेकर। सो बेसिकली आज जो हमारा टॉपिक है इस वीडियो का, that is related to library and information network, जो कि वर्ल्ड libraries के अंदर पूरा वर्ल्ड वाइड फेमस है, which is OCLC। OCLC अब काफ़ी चीज़ों में जाना जाता है अपने प्रोडक्ट्स के अकॉर्डिंग, अपने सॉफ्टवेयर के अकॉर्डिंगली, और काफ़ी उसकी जो सर्विसेज है जो बहुत फेमस है उनके बारे में उसकी जानकारी पूछी जाती है या जाना जाता है। तो अगर हम बात करें OCLC की, तो OCLC क्या है? Which is online computer library centre, यानी कि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ऊपर information provide करना library and information science related, that is OCLC। Kind of a international library network जो कि पर्टिकुलर information प्रोवाइड करता है library साइंस फील्ड के अंदर, चाहे वो क्लासिफिकेशन रिलेटेड हो चाहे कैटलॉगिंग रिलेटेड हो। तो इसकी कुछ सर्विसेज एंड प्रोडक्ट्स अगर हम प्रीवियस ईयर एग्जाम्स देखें तो काफ़ी बार पूछी गई है, काफ़ी बार हमसे पूछी जा चुकी है। तो इसको अच्छे से प्रिपेयर करना आपके लिए एक बहुत मददगार साबित हो सकता है कि इससे रिलेटेड क्वेश्चन आए तो आप उसको अच्छे से अटेम्प्ट कर सकें। ठीक है, स्टार्ट करते हैं इसके ऊपर। That is OCLC online computer library centre. इसकी हिस्ट्री के बारे में या अबाउट OCLC के बारे में जानते हैं, क्योंकि ज़्यादातर जो क्वेश्चन पूछा जाता है तो वो इन्हीं में से भी पूछा जा सकता है कि कौन से ईयर में ये establish हुआ, क्या नाम था इसका, हेडक्वार्टर कहाँ है, डेवलप कब हुआ, इस तरीके से क्वेश्चन उठ के आपके सामने आ सकते हैं। तो आपको OCLC के बारे में ये सब जानकारी होना चाहिए। सो, बात करते हैं ईयर की। जिस ईयर में ये establish हुआ वो था ईयर 1967। 1967 में ओहियो कॉलेज के अंदर ये establish किया गया। तब इसको ओहियो कॉलेज library centre के नाम से जाना जाता था, क्योंकि ये library के अंदर एक एज अ सेंटर की तरह ओपन हुआ तो उसी कॉलेज के नाम पे, उस जगह के नाम पर इसका नाम रख दिया गया। तब इसको ओहियो कॉलेज library centre के ज-, नाम से जाना जाता था तब, जब ये शुरुआत में आया था। तो कभी आपसे अगर क्वेश्चन पूछा जाता है कि 1967 में या कौन सा ओल्ड नाम था OCLC का, so the answer is Ohio college library centre. आगे हम बात करते हैं इसका जब रीनेम हुआ, अब जो इसको जिस नाम से जाना जाता है that is online computer library centre, और 2017 में अब इसको फॉर्मली चेंज कर दिया गया OCLC इनकॉर्पोरेशन के अंदर। तब भी OCLC का एक्रोनियम इसका अब वाला Online Computer Library Centre है और पुराने वाला Ohio College Library Center है। सिर्फ इतना डिफरेंट है इसके नेम में, तो कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होइएगा। सबसे पुराना नाम उसके कॉलेज के ऊपर था, जो जगह थी which is Ohio College Library Center, और अब जो इसका नाम है जो कि रीनेम नेम है इसका, that is Online Computer Library Center. यहाँ तक आपको समझ में आ गया है। आगे बढ़ते हैं, 2017 में इसको OCLC इनकॉर्पोरेशन बना दिया गया, फॉर्मली इसका नाम चेंज करके ये रख दिया गया OCLC इनकॉर्पोरेशन। तो अगर आपसे पूछा जा सकता है क्वेश्चन, तो वो ये भी पूछा जा सकता है कि OCLC इनकॉर्पोरेशन वो फॉर्मली कब बना, तो that the answer जो भी इसका ईयर का आएगा वो आएगा 2017। 2017 में ये OCLC इनकॉर्पोरेशन में तब्दील हो गया और अब इसको इसी फॉर्मली नेम के साथ इस ऑर्गेनाइजेशन को जाना जाता है, because ये काफ़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन बन चुकी है। प्रोडक्ट, सॉफ्टवेयर इन्वॉल्व करना, बिब्लियोग्राफिक सर्विसेज देना, बहुत सारा इंटरनेशनल नेटवर्क के अकॉर्डिंगली वर्क करना, union catalogues, world catalogues provide करना, ये सब इसके अंदर इन्वॉल्व हो गए हैं। इसलिए इसके नाम को एक इनकॉर्पोरेशन का नाम दे दिया गया, जो कि इसका ऑर्गेनाइजेशन नेम है। बात करते हैं इसकी हेडक्वार्टर की। हेडक्वार्टर कहाँ है इसका? Which is in Dublin, Ohio. Ohio जगह पे था ये, तो उसी के नाम से इसका सबसे पहला नाम रखा गया Ohio College Library Center. वहीं डुबलिन ओहियो के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। सो ये कुछ इसकी मेन की पॉइंट्स थे जो कि पूछे जा सकते हैं और पूछे जा भी चुके हैं। तो आइए इसको एक बार और देख लेते हैं। ईयर था 1967 जब OCLC फाउंड हुआ। पुराना नाम जब ये 1967 में आया तब इसका जो नाम था वो आपका था Ohio College Library Center. तीसरे की बात करें रीनेम, यानी कि जो इसका नाम चेंज हो गया, जिसके नाम से हम इसको अब जानते हैं, वो है Online Computer Library Centre. और इसके अलावा 2017 में इसको फॉर्मली चेंज करके इस ऑर्गेनाइजेशन का नाम OCLC इनकॉर्पोरेशन रख दिया गया। अब इसको इसी ऑर्गेनाइजेशन के नेम से जाना जाता है। हेडक्वार्टर इसका डुबलिन ओहियो में है। तो ये थी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी OCLC के बारे में। अब हम बात करते हैं इसकी सर्विसेज की, प्रोडक्ट्स की एंड सॉफ्टवेयर्स की, जो कि ये पब्लिश करता है। डिफरेंट डिफरेंट बहुत एस्पेक्ट में पब्लिश कर चुका है information प्रोवाइड करने के लिए अलग-अलग बेसिस पे। सो नेक्स्ट हमारे पास स्लाइड आ रही है सर्विसेज की। इसकी सर्विसेज के बारे में इसमें आपको बताया जाएगा। सबसे पहले अगर हम बात करें, it provide bibliography, abstract and full text databases.
ये इंटरनेशनल library network है तो ज़रूरी नहीं है सिर्फ ये वहीं का ही इंफॉर्मेशन दे, ये इंटरनेशनल लेवल पे जो लिटरेचर है उनके full text databases, journal, periodicals वो स्टूडेंट्स को या यूज़र को या कोई भी इंस्टीट्यूशन को जो भी उसका मेंबर है उसको एक्सेस कराता है। ठीक है, सेकंड आ रहा है वर्ल्ड कैट। वर्ल्ड कैट बहुत ही बार पूछा गया है काफ़ी सारे पेपर्स के अंदर, चाहे वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हो, UGC-NET हो या सब, अ, सिलेक्शन बोर्ड्स के एग्जाम्स हो आपके, उन सब में library information science का अगर पेपर है तो वर्ल्ड कैट का बहुत बार जिक्र होता है कि कौन बनाता है, क्या है वर्ल्ड कैट। तो world cat is world catalogue, it is the world largest online public access catalogue. सबसे बड़ा अभी तक का ओपैक है ये, जो कि पूरा information cataloguing information database OCLC का रखता है। OCLC के द्वारा ये प्रोवाइड किया जाता है, which is OCLC union catalogue. Use OCLC की यूनियन कैटलॉग का ही नाम वर्ल्ड कैटलॉग रखा गया। ठीक है, ये आप नोट डाउन कर लीजिए, वर्ल्ड कैटलॉग इसको बोलते हैं, वर्ल्ड कैट के नाम से जाना जाता है, जो कि OCLC का इनिशिएटिव है। OCLC के यूनियन कैटलॉग्स को इस पर प्लेस करा जाता है, सो that OCLC के अंदर बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस हैं और वो internationally world wide documentation provide करता है, तो सारे ज़्यादा से ज़्यादा डॉक्यूमेंटेशन आपको इस लिस्टिंग के अंदर मिल ही जाएंगे। तो ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट ओपैक है, ठीक है, ध्यान रखिएगा इसको। थर्ड हम आ रहे हैं क्वेश्चन पॉइंट, इसके ऊपर भी क्वेश्चन UGC-NET में आया हुआ है, प्रीवियस ईयर पेपर आप चेक करेंगे तो क्वेश्चन पॉइंट भी OCLC की ही एक सर्विस है। It is an around the clock reference service, ये एक रेफरेंस सर्विसेज है। क्वेश्चन पॉइंट नाम से पता चल रहा है कि आप कभी भी इंक्वायरी इस पे कर सकते हो रिलेटेड टू द डाटाबेसेस और डॉक्यूमेंटेशन you want. जो भी इसके यूजर्स हैं या जिनको भी डॉक्यूमेंटेशन एक्सेस करना है, इंफॉर्मेशन नीड एक्सेस करनी है, वो क्वेश्चन पॉइंट पे अपना इंफॉर्मेशन रख सकते हैं। वो as a reference services OCLC उनको प्रॉपर गाइडेंस प्रोवाइड करेगा और डॉक्यूमेंटेशन एक्सेस करने में मदद करेगा। Provided by OCLC, it was acquired by Springshare from OCLC in 2019. फिर ये OCLC के साथ स्प्रिंगशेयर में जुड़ गया है, अब वो इसके अंदर इंफॉर्मेशन एक्सेस प्रोवाइड करते हैं, बट बेसिकली सर्विसेज के अंदर ये प्रोडक्ट क्वेश्चन पॉइंट OCLC का ही माना जाएगा। तो अगर इससे रिलेटेड आपका क्वेश्चन आता है तो आपको पता होना चाहिए कि क्वेश्चन पॉइंट जो बेसिक सर्विस थी that is related to OCLC और now it's related to Springshare. Okay, then आ रहा है आपके पास net library. Net library it's a provider of electronic books and text books. तो नाम से ही पता चल रहा है नेट library के अंदर यानी कि डिजिटल library बेसिकली, जहाँ पे आपको ई बुक्स और ई टेक्स्ट बुक्स मिल रही है, यानी कि electronic books, electronic text books.
ये 2002 से चलती आ रही है। इसके अंदर प्रोवाइडर information जो OCLC डालता आ रहा है। किसी भी को अगर इलेक्ट्रॉनिक बुक्स या फिर ई टेक्स्ट बुक्स एक्सेस करनी है तो वो OCLC में नेट library की सर्विस को एक्सेस कर सकता है, जो कि 2002 से information प्रोवाइड कर रही है। Research library group RLG, RLG के बारे में आप सभी जानते होंगे। RLG रिसर्च library ग्रुप यह भी अब मर्ज हो चुका है OCLC के अंदर सिंस 2006 से। तो RLG के भी जो पब्लिकेशन थे, जो भी सर्विसेज एंड प्रोडक्ट्स थे, वो भी अब OCLC के प्लेटफॉर्म पे ही मिलते हैं, प्रोवाइड किए जाते हैं, क्योंकि यह दोनों ही आपस में मर्ज हो गए थे। OCLC के अंदर RLG को मर्ज कर दिया गया 2006 के अंदर। तो ये कुछ हमने बहुत ही मेन सर्विसेज करी। इसमें से आई थिंक कोई भी अभी तक एस्पेक्ट ऐसा छूटा नहीं होगा जिस पे क्वेश्चन ना आया हो UGC-NET के अंदर। वर्ल्ड कैट पे क्वेश्चन आ चुका है, नेट library पे आ चुका है, क्वेश्चन पॉइंट पे आ चुका है, RLG मर्ज के ऊपर आ चुका है। तो आने वाले टाइम में भी इस पे क्वेश्चन अलग तरीके से बनाकर आपसे पूछे जा सकते हैं। तो आपको ध्यान में रखना चाहिए कि OCLC की क्या-क्या सर्विसेज हैं। पहले ये bibliographic abstract and databases provide करता है, इलेक्ट्रॉनिक एंड प्रिंटेड दोनों फॉर्म में, ज़्यादातर इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट में, क्योंकि ये ऑनलाइन कंप्यूटर सेंटर है, ठीक है। कैटलॉग सेंटर, वर्ल्ड कैटलॉग यानी कि वर्ल्ड का कैटलॉग, सबसे बड़ा यूनियन कैटलॉग OCLC प्रोवाइड करता है ओपैक के फॉर्मेट के अंदर, जहाँ पे आपको यूनियन कैटलॉग्स मिलते हैं बहुत सारी डॉक्यूमेंटेशन की prepare by OCLC and other institution. Question point, ये आपकी रेफरेंस सर्विसेज है जो OCLC प्रोवाइड करती है। नाउ इट्स स्प्रिंग शेयर के साथ ये जुड़ चुकी है 2019 से, ठीक है। नेट library, ये आपका electronic books and e text books को प्रोवाइडर है। इसके अंदर आपको ई बुक्स मिल जाएंगी और ई टेक्स्ट बुक्स मिल जाएंगी जो कि OCLC डालता है नेट library के अंदर। और RLG भी मर्ज हो चुका है अब OCLC के अंदर सिंस 2006 से। तो ये कुछ मेन सर्विसेज थी जो इसके एस्पेक्ट्स थे और इसके अंदर पूछे जाते हैं, टाइम टू टाइम पूछे जाते भी हैं और पूछे जा भी सकते हैं। अब अगर हम बात करें प्रोडक्ट्स ऑफ OCLC की, OCLC और क्या-क्या प्रोडक्ट्स लेकर आता है, तो इसका एक प्रोडक्ट आ रहा है EZ Proxy। काफ़ी बार ये पूछा गया है, EZ Proxy is a product of OCLC। और यही पूछा जाता है कि EZ Proxy किसका प्रोडक्ट है, InflibNet, DelNet, OCLC, RLG। So the answer is OCLC। तो आपको हमेशा ध्यान रखना है कि EZ Proxy जो प्रोडक्ट है वो OCLC का है। वर्ल्ड कैट, अभी हमने पढ़ा world catalogue, it's a product of OCLC। First search, world cat के अंदर ही फर्स्ट सर्च करके एक, आ, सर्विस प्रोवाइड की जाती है बाय OCLC, जिसके अंदर आप डॉक्यूमेंटेशन को सर्च कर सकते हो। फर्स्ट सर्च सर्विसेज भी प्रोडक्ट है OCLC का ही, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है।
O L I B ये भी प्रोडक्ट आपका OCLC का ही है। Touch point, world share, L B S, these are also product of OCLC। तो ये सारे प्रोडक्ट्स अगर आपसे क्वेश्चन के अंदर पूछे जा रहे हैं तो ये बात कर रहे हैं OCLC के प्रोडक्ट्स की, चाहे वो ईजेड प्रॉक्सी हो, वर्ल्ड कैट हो, फर्स्ट सर्च हो, डीलिब हो, ओलिब हो, टच पॉइंट हो, वर्ल्ड शेयर हो या एल बी एस हो। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। ये सारे थे आपके OCLC के प्रोडक्ट्स। OCLC के प्रोडक्ट्स इसके अंदर इन्वॉल्व किए गए हैं, इनके बारे में जाना चाहते हैं या इनके बारे में पूछा भी जाता है काफ़ी बार, तो हमेशा ध्यान रखिएगा ये सारे प्रोडक्ट एसोसिएटेड हैं OCLC के साथ। आगे बात करते हैं OCLC के सॉफ्टवेयर्स की। OCLC बहुत सारे कमर्शियल सॉफ्टवेयर्स भी बनाता है जो कि अलग-अलग आपका information या अलग-अलग जो सर्विसेज होती हैं या जो उनका वर्क है वो प्रोवाइड करते हैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के, क्योंकि काफ़ी सॉफ्टवेयर्स अलग होते हैं। कुछ आपके लाइब्रेरी ऑटोमेशन सॉफ्टवेयर्स होते हैं, कुछ सी एम एस सॉफ्टवेयर्स होते हैं, कुछ इंटीग्रेटेड लाइब्रेरी सिस्टम सॉफ्टवेयर्स होते हैं। They are different kind of softwares. तो OCLC भी उनमें से काफ़ी सॉफ्टवेयर्स बनाकर लाइब्रेरीज के लिए बनाता है और प्रोवाइड करता है। पहले अगर हम इसकी बात करें तो वो आ रहा है content D M, which is digital collection software. Digital collection software के लिए कंटेंट जो सॉफ्टवेयर है वो OCLC ने बनाया है कंटेंट सॉफ्टवेयर, तो हमेशा ध्यान रखिएगा। इसके अलावा WISE, W I S E, WISE and integrated library system and community engagement system, यानी कि पब्लिक वेलफेयर इंगेजमेंट या फिर कम्युनिटी इंगेजमेंट के लिए जो प्रिपेयर बनाया गया है क्वेश्चन ताकि पब्लिक अपना information इंटरेक्ट कर सके, वो वाइज है। ठीक है, given by OCLC again. Then world cat discovery, world cat discovery भी जो सॉफ्टवेयर है वर्ल्ड कैटलॉग के लिए, वो भी OCLC ने ही प्रिपेयर किया है। आगे बढ़ते हैं world share management services, world share management services software भी OCLC के द्वारा ही बनाया गया है। ठीक है, तो ये कुछ सॉफ्टवेयर्स थे जो कि OCLC provide करता है और OCLC ने ये पब्लिशर्स, पब्लिश किए हैं ये सॉफ्टवेयर्स जो कि वो क्रिएट करता है ताकि बाकी libraries इनको यूज़ करके अपना जो भी डिजिटल कलेक्शन रिलेटेड टॉपिक्स हैं या कोई भी अनदर टॉपिक्स हैं वो कर सके। ठीक है, अब बात करते हैं इसकी पब्लिकेशन की। पब्लिकेशन यानी कि प्रकाशन। इतना बड़ा इंटरनेशनल नेटवर्क है तो पब्लिकेशन इसकी स्वाभाविक है होना कि इसमें अपनी ये information बता पाएगा। तो ये कुछ पब्लिकेशंस मैंने यहाँ पे अरेंज की है that is related to OCLC। OCLC में पहली पब्लिकेशन आ रही है code for lib journal, library related journal है ये जो वो पब्लिश करता है। OCLC research, research की फील्ड के अंदर जो भी टॉपिक है सम अप करना है, जो भी फील्ड के अंदर रिसर्च चल रही है उससे रिलेटेड information OCLC research के अंदर ये पब्लिश करता है।
News letters, monthly publish news letters, यानी कि OCLC के अंदर जितना भी इवेंट्स, कुछ भी information access हो रही है या कोई भी information वो एक्सेस करना चाहता है रिलेटेड टू इवेंट्स एक्टिविटीज़, वो न्यूज़ लेटर में उसकी जैसे समाचार पत्र के तरीके से छापी जाती है information. National Education Association, National Education Association related information इसके अंदर वो छापता है। College and research libraries news, college and research libraries related कोई भी न्यूज़ है, कोई भी टर्म्स है, कब कौन सा एग्ज़ाम हो रहा है, कब कौन सा information हो रहा है, कब कोई न्यू कोर्स इंट्रोड्यूस हो रहा है, न्यू कोर्सेज में क्या-क्या एस्पेक्ट्स हैं, कोई भी छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी information वो इस वाली पब्लिकेशन में छापता है related to college and research libraries, so that students aware रहे, यूजर्स अवेयर रहे, इसलिए वो ये सारी पब्लिकेशंस चलाता है। तो ये आपका जो पूरा टॉपिक था that is related to OCLC। काफ़ी बार इस पे, मतलब बहुत ही बार इस पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और पूछे गए हैं, तो इसको एक बार दोबारा से प्रीव्यू ले लेते हैं सो that आपको जो भी अभी हमने वीडियो में देखा वो एक तरह से दोबारा से रिकैप से पता चल जाए कि हाँ OCLC में क्या-क्या चीज़ें शामिल की गई हैं। OCLC online computer library centre, ठीक है, Online Computer Library Centre आया था 1967 में। Ohio College Library Center इसका पुराना नाम था, रीनेम हुआ ये Online Computer Library Centre के नाम से। 2017 में इसका नेम फॉर्मली चेंज कर दिया गया OCLC इनकॉर्पोरेशन में। हेडक्वार्टर है इसका डुबलिन ओहियो में। आगे बढ़ते हैं सर्विसेज में, सबसे पहली आ रही है bibliographic abstract and databases services. World cat यानी कि world catalogue which is a union catalogue of OCLC, वो सबसे बड़ा ओपैक कैटलॉग है जहाँ पे आप बहुत सारे बुक्स की information यूनियन कैटलॉग के फॉर्मेट में यूज़ कर सकते हो। क्वेश्चन पॉइंट, क्वेश्चन पॉइंट भी OCLC की रेफरेंस सर्विसेज है जो अब स्प्रिंग शेयर के साथ इन्वॉल्व करके ये प्रोवाइड करता है। Net library, electronic books and e text book को प्रोवाइड करने का इसका एक इनिशिएटिव है, एक सर्विस है जो कि ये 2002 से स्टार्ट करके आया था और इसके अंदर आपको ई टेक्स्ट बुक्स और ई बुक्स मिल जाएंगी। इसके अलावा RLG भी इसके साथ अब मर्ज हो चुका है, तो रिसर्च लाइब्रेरी ग्रुप्स के जो भी सर्विसेज एंड जो भी ऑब्जेक्टिव्स थे वो अब OCLC के साथ मर्ज हो गए हैं। OCLC वो भी आपको information प्रोवाइड करता है related to research. Research library groups में जो भी information चल रही है, क्या-क्या एस्पेक्ट्स चल रहे हैं, वो सारी आपको information इसमें मिल जाती है। प्रोडक्ट ऑफ OCLC, products इसके क्या-क्या हैं, EZ Proxy है, वर्ल्ड कैट है, first search, OLIB, touch point, world share and LBX, LBS।
OCLC software में कंटेंट डीएम आ रहा है आपका डिजिटल कलेक्शन के लिए, वाइज आ रहा है इंटीग्रेटेड लाइब्रेरी सिस्टम और कम्युनिटी इंगेजमेंट के लिए, वर्ल्ड कैट डिस्कवरी आ रहा है और world share management services OCLC की आ रही है। पब्लिकेशन जो अभी हमने पढ़ी, coded for lib journal, OCLC research, newsletter OCLC का, national education association, college and research libraries news. तो ये सारा डिटेल आपने जो पढ़ा that is related to your OCLC term. OCLC के बारे में बहुत बार पूछा जाता है, ज़रूरी नहीं है सिर्फ और सिर्फ UGC-NET के अंदर पूछा जाए, बहुत सारे जो भी जैसे केरला का आपका सब सबॉर्डिनेट बोर्ड्स का जो एग्ज़ाम होता है, हरियाणा का होता है, दिल्ली का होता है डीएसएसबी का, या फिर इसके अलावा KVS, NVS है, या कोई भी अनदर लाइब्रेरियन या असिस्टेंट लाइब्रेरियन के एग्ज़ाम्स होते हैं, उसके अंदर भी OCLC के बारे में काफ़ी बार पूछा गया है और it's kind of a important topic कि हर बार आपसे वो पूछा भी जा सकता है। तो इस टॉपिक को अच्छे से आप प्रिपेयर कीजिए और इससे रिलेटेड जानकारी इकट्ठा कीजिए। कोई भी इससे आपको डाउट लग रहा है कि ये समझ नहीं आया या वो समझ नहीं आया, आप उसे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। इस वीडियो को अच्छे से आप एक्सेस कीजिए सो दैट मैं आशा करती हूँ कि आपके जो कोई भी डाउट्स थे that is related to OCLC कि कब आया, क्या नाम है इसका, करेक्ट एक्रोनियम क्या है इसकी, और क्या सर्विसेज हैं, क्या प्रोडक्ट्स हैं, क्या सॉफ्टवेयर्स हैं, वो आपकी चीज़ें सॉल्व हो गई हो, वो डाउट्स आपके सॉल्व हो गए हों। और तब तक के लिए आप इस वीडियो को एक्सेस कीजिए। इसी तरीके से और भी ये वीडियोस आपको मिलती रहेंगी related to topic library and information science. तो अपने आने वाले जून अटैम्प्ट की अच्छे से प्रिपरेशन करें, साथ के साथ वीडियोस को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.